नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, खैर मकदम, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल UTTRAPATH CLASSES में। दोस्तों आज का विषय इतिहास रहेगा और इतिहास में महाजनपद पर चर्चा करेंगे। बहुत महत्वपूर्ण है, एग्जाम कोई सा भी हो, हर एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलता है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं महाजनपद। महाजनपद प्राचीन भारत में राज्य प्रशासनिक इकाइयों को कहते हैं। राज्य या प्रशासनिक इकाइयों को महाजनपद कहते हैं। गणतंत्र या राजतंत्र के रूप में शामिल थे। वैदिक काल या जनपदों का उल्लेख मिलता है। तो दोस्तों आगे यह जो व्यवस्था जो चली थी 600 ईसा पूर्व से 340 ईसा पूर्व तक चला था। इसकी जो यहाँ से भाषा थी यह संस्कृत थी और प्राकृत भाषा थी। प्राकृत धार्मिक समूह जो था हिंदू धर्म था, जैन धर्म था और बौद्ध धर्म भी था। शासन किसका था तो गणतंत्र था और राजतंत्र था। यह ऐतिहासिक युग जो था लोहा का युग, लोहा जिसे लोहा युग कहा जाता है, स्थापित जो हुआ था 600 ईसा पूर्व में और इसका अंत जो था 340 ईसा पूर्व रहा था। जनपदों का उदय कब हुआ था वो भी देख लेते हैं। जनपद का उदय जो हुआ था उत्तर वैदिक काल में 1100 ईसा पूर्व से विकसित होने लगे थे, जिसमें गुरु राजवंश, कुरु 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 राजवंश, कौशल राजवंश, पंचाल राजवंश या विदेह राजवंश, मत्स्य राजवंश, चेदी राजवंश और प्राचीन मगध गंधार राजवंश शामिल थे। 700 से 600 ईसा पूर्व के बीच यह जनपद और प्राचीन राजवंश महाजनपद में विकसित होने लगे थे। कौन कौन से इसमें वंश थे? कुरु, कौशल, पांचाल, विदेह और मत्स्य, चेंदी, प्राचीन मगध, यह वंश यहाँ थे। आठवीं से छः, आठवीं से छः यानी छठवीं शताब्दी जो थी ईसा पूर्व को प्रारंभिक भारतीय इतिहास में एक प्रमुख मोड़ के रूप में माना जाता है। इस काल में उत्तरी भारत में लोहे का व्यापक उपयोग किया जाने लगा था, जिसके कृषि का व्यवस्थित विकसित हुआ था और जिसके परिणामस्वरूप सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के बाद प्राचीन भारत में दूसरी बार बड़े शहरों का उदय हुआ था, जिसे द्वितीय शहरीकरण कहते हैं। द्वितीय शहरीकरण से ही महाजनपदों का उदय हुआ था। श्रमण श्रमण परंपराओं का उदय हुआ था। छठवीं शताब्दी जो थी ईसा पूर्व में उत्तर भारत में श्रमण परंपरा का उदय हुआ था, जिसमें जैन पंथ और आजीविक पंथ, अंत में बौद्ध पंथ शामिल थे। उनके साहित्यिक स्रोत उस समय के इतिहास को जानने के लिए महत्वपूर्ण थे। शुंग वंश, जो शुंग वंश था, जिसे शुंग साम्राज्य की उदय के समय एक सौ पिचासी ईसा पूर्व तक यह नास्तिक परंपराएं तत्कालीन राज्यों की राजनीति और समाज में हावी बनी रही। वहीं बात करें गणना और स्थिति की, तो गणना यह सभी महाजनपद आज के उत्तरी अफगानिस्तान से बिहार तक और हिंदू कुश से गोदावरी नदी तक में फैले हुए थे। दीर्घ निकाय के महागोविंद सुत सुत्त में भारत की आकृति का वर्णन करते हुए उसे उत्तर में आयताकार तथा दक्षिण में त्रिभुजाकार यानी एक बैलगाड़ी की तरह बताया गया। बौद्ध निकायों में भारत को पांच भागों में विभाजित किया गया। उधर करें UTTRAPATH, जिसे पश्चिमोत्तर भाग या मध्य प्रदेश, प्राची पूर्वी भाग को दक्षिणापथ तथा अपरांत जिसे पश्चिमी भाग का उल्लेख मिलता है। इससे इस बात का भी प्रमाण मिलता है कि भारत की भौगोलिक एकता ईसा पूर्व छठी सदी से ही परिकल्पित है। इसके अतिरिक्त जैन ग्रंथ भगवती सूत्र, सूत्र कृतांग पाणिनि की अष्टाध्यायी और बौधायन धर्मसूत्र ईसा पूर्व शताब्दी सदी में रचित हैं। महाभारत में उपलब्ध जनपद सूची पर दृष्टिपात करें तो पाएंगे कि उत्तर में हिमालय से कन्याकुमारी तक, पश्चिम में गंगाधार जिसे गांधार प्रदेश से लेकर पूर्व में असम तक प्रदेश इन जनपदों का जिसे अन जिसे इन प्रदेशों या इन जनपदों से आच्छादित था। कौटिल्य ने एक चक्रवर्ती सम्राट के अंतर्गत संपूर्ण भारतवर्ष की राजनीतिक एकता के माध्यम से एक बृहत्तर संगठित भारत की परिकल्पना की थी। ईसा पूर्व छठी सदी से ईसा पूर्व दूसरी सदी तक प्रचलन में रहे आहत सिक्के के वितरण से अनुमान होता है कि ईसा पूर्व चौथी शताब्दी तक संपूर्ण भारत में एक ही मुद्रा प्रचलित थी। इससे उस युग में भारत की एकता की साफ झलक दिखाई देती है। ईसा पूर्व में छठी शताब्दी में वैरा व्याकरण व्याकरण जिसे पाणिनि ने बाईस महाजनपदों का उल्लेख किया है। इसमें से तीन मगध और कौशल और वत्स्य महत्वपूर्ण बताए गए हैं। आरंभिक बौद्ध तथा जैन ग्रंथों के इनके बारे में अधिक जानकारी मिलती है। यद्यपि कुल सोलह महाजनपदों का नाम मिलता है, पर यह नामकरण अलग अलग ग्रंथों से भिन्न भिन्न इतिहासकार ऐसा मानते हैं कि यह अंतर भिन्न भिन्न समय पर राजनीतिक परिस्थितियों के बदलने के कारण हुआ है। इसके अतिरिक्त इन सूचियों के निर्माताओं की जानकारी भी इनके भौगोलिक स्थिति से अलग हो सकती है। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय महावस्तु में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है, जो कि इस तरह है। तो बात करते हैं काशी, कौशल, अंग, जिसे मगध, बज्जी और मल्ल, चेंदी, वत्स्य, कुरु, पांचाल, मत्स्य, सूरसेन और अश्मक, अवंती, गांधार और काम्बोज भी हैं। या सोल या सोलह महाजनपद हैं। तो यही आगे बात करते हैं कि ईसा पूर्व छठी शताब्दी में जिन महा जिन चार महत्वपूर्ण राज्यों ने प्रसिद्धि प्राप्त की उनके नाम है मगध, हर्यक वंश, मगध और हर्यक, कौशल, इक्ष्वाकु और वत्स्य के पौरव, अवंती के प्रदोज्ञ प्रदोत्य प्रदोत्य प्रदोत्य। हर्यक एक ऐसा वंश था जिसकी स्थापना बिंबिसार द्वारा पाँच सौ चवालीस ईसा पूर्व मगध में ही की गई थी। प्रद्योतों का नाम ऐसा उस वंश के संस्थापक के कारण ही था। संयोग से महाभारत में वर्णित प्रसिद्ध राज्य कुरु, पांचाल, काशी और मत्स्य इस काल में ही वहाँ इस काल में भी थे और उनकी उनकी गिनती अब छोटी शक्तियों में होती थी। ईसा पूर्व छठी शताब्दी में अवंती के राजा प्रद्योत ने कौशाम्बी के राजा तथा प्रद्योत के दामाद उदयन के साथ लड़ाई हुई थी। नोट करने वाला पॉइंट, उससे पहले उदयन ने मगध की राजधानी राजगृह पर हमला किया था। कौशल के राजा प्रसेनजित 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 ने काशी को अपने अधीन कर लिया था। बाद में उनके पुत्र कपिलवस्तु के शाक्य राज्य को जीत और लिया था। मगध के राजा बिंबिसार ने अंग को अपने में मिला लिया तथा उसके पुत्र अजातशत्रु ने वैशाली के लिच्छवियों को जीत लिया लिच्छवियों को जीत लिया था। और ईसा पूर्व पांचवी शताब्दी में पौरव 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 और प्रद्योत सत्तालोप सत्तालो लुप सत्तालोलुप नहीं रहे और हर्यंकों तथा इच्छावांक इक्ष्वाकुओं ने राजनीतिक मंच पर मोर्चा संभाल लिया था। प्रसेनजित तथा अजातशत्रु के बीच संघर्ष चलता रहा। इसका हालांकि कोई परिणाम नहीं निकला और अंत अंतो अंतो अंतोगत्वा अंतोगत्वा मगध की हर्यंकों को जीत मिली। इसके बाद मगध उत्तर भारत का सबसे शक्तिशाली राज्य बन गया। कौन बन गया? मगध भारत का सबसे शक्तिशाली राज्य बन गया। चार सौ इकसठ ईसा पूर्व में अजातशत्रु की मृत्यु के बाद आजाद अजातशत्रु की मृत्यु के बाद उसके पुत्र उदयन ने सत्ता संभाली और उसी ने मगध की राजधानी राजगृह से पाटलिपुत्र, आधुनिक पटना स्थानांतरित की। हालांकि लिच्छवियों से लड़ते समय अजातशत्रु ने ही ही पाटलिपुत्र में एक दुर्ग बनवाया था और इसका उपयोग राजधानी के रूप में उदयन ने ही किया था। उदयन तथा उसके उत्तराधिकारी प्रशासन तथा राजकाज में निकम्मे रहे तथा इसके बाद चार सौ तेरह ईसा पूर्व में शिशुनाग वंश का उदय हुआ और राजा शिशुनाग के पुत्र कालाशोक ने मगध साम्राज्य का विस्तार किया। मगध साम्राज्य महाजनपद काल का सबसे बड़ा साम्राज्य या मगध था। महाजनपद काल का अंत और साम्राज्यों का उदय कैसे हुआ? तो शिशुनाग वंश के बाद महाजन महापद्मनंद महापद्मनंद नामक व्यक्ति ने मगध की सत्ता संभाली। तीन सौ पैंतालीस ईसा पूर्व में नंद साम्राज्य की नींव रखी। उसने मगध की श्रेष्ठता को और ऊंचा बना दिया। महापद्मनंद ने लगभग सभी महाजनपदों को जीत लिया और साम्राज्य का विस्तार किया। नंद साम्राज्य के उदय से ही महाजनपद का काल का अंत माना जाता है। नंद साम्राज्य के बाद मौर्य साम्राज्य तीन सौ बाईस एक सौ पिचासी ईसा पूर्व में मगध की सत्ता जो है संभाली थी पुरुषोत्तम कुमावत ने। कृषि की व्यवस्था अगर बात करें कैसी थी तो कृषि महाजनपद काल में कृषि क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन हुए। हल के फाल लोहे से बने बनने लगे थे, जिसके कारण कठोर जमीन को आसानी से जोता जा सकता है। इस कारण फल फसलों की उपज में वृद्धि हुई और धान की रोपाई अब सामान्य व्यवस्थापूर्ण हो गई थी, जिससे पैदावार अधिक होने लगी थी। कृषि क्षेत्र में समृद्धि से राज, राज्यों के कर और आय में वृद्धि होने लगी और महाजनपदों के सैन्य सैन्य शक्ति में भी वृद्धि हुई। महाजनपदों का संक्षिप्त जो परिचय है उसकी बात करते हैं। अवंती अवंती क्या था? आधुनिक मालवा ही प्राचीन काल की अवंती था और इसके दो भाग थे, उत्तरी अवंती और दक्षिणी अवंती। उत्तरी अवंती की राजधानी उज्जैनी थी और दक्षिणी अवंती की राजधानी माहिष्मती थी। प्राचीन काल में यह है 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 वंश का शासन था, जिसे हर्यक वंश कहा जाता। अस्मक या अश्मक दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद था। नर्मदा गोदावरी नदियों के बीच स्थित इस प्रदेश की राजधानी पोटन थी और राज्य के राजा इक्ष्वाकु इक्ष्वाकु वंश थे। इसका अवंती के साथ निरंतर संघर्ष चलता रहा था और धीरे धीरे यह राजा अवंती के अधीन हो गया था। वैसी बात करते हैं अंग अंग यह मगध के पूर्व में स्थित था। वर्तमान के बिहार के मुंगेर में भागलपुर जिले में है। इसकी राजधानी चंपा थी और चंपा उस समय क्या भारतवर्ष का सबसे सुप्रसिद्ध नागरिकों नगरियों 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 में से थी। मगध और अंग के बीच की बात करें तो हमेशा संघर्ष होता रहा था और अंत में मगध के बिंबिसार इस राज्य को पराजित कर अपने में मिला लिया था। अंग महाजनपद का प्रथम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है। काम्बोज की काम्बोज की अगर बात करें तो गांधार कश्मीर के उत्तर आधुनिक पामीर का पठार था। उसके दक्षिण, उसके पश्चिम पश्चिम बदखसा वदखसा प्रदेश काम्बोज महाजनपद कहलाता था। हाटक या राजापुर इस राज्य की राजधानी थी। काशी की बात करें तो इसकी राजधानी वाराणसी थी, तो जो वरुणा और असी नदियों के संगम पर बसी थी। वर्तमान में वाराणसी व आसपास का क्षेत्र इसमें सम्मिलित रहा था और तेईसवें जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ के पिता अश्वसेन काशी के राजा थे। इसका कौशल राज्य के साथ संघर्ष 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 रहता था। गुलतिल गुत्तिल गुत्तिल जो था जातक के अनुसार काशी नगरी के बारह योजन विस्तृत थी और भारतवर्ष की सर्व प्रधान नगरी थी। बात करें कुरु की तो कुरु आधुनिक हरियाणा तथा दिल्ली का यमुना नदी के पश्चिम वाला अंश शामिल था। इसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ थी और दिल्ली में थी। जैनों उत्तराध्ययन सूत्र में यहाँ के इक्ष्वाकु नामक राजा का उल्लेख मिलता है। जातक ग्रंथ जातक कथाओं में सुत सोम कौरव और धनंजय यहाँ के राजा माने गए हैं। कुरुधम्म जातक कुरुधम्म जातक के अनुसार यहाँ के लोग अपने सीधे सच्चे मनुष्योचित बर्ताव के लिए अग्रणी माने जाते थे और, और दूसरे राष्ट्रों के लोग इनसे धर्म सीखने आते थे। बात करेंगे अगर कौशल की तो कौशल उत्तर प्रदेश की अयोध्या जिला गोंडा बहराइच के क्षेत्र में शामिल है। इसका सर्वप्रथम राजधानी जो थी अयोध्या में थी, द्वितीय राजधानी श्रावस्ती में थी। कौशल के एक राजा थे कंस को पाली ग्रंथों में वाराणसिंहो कहा गया था। उसी ने काशी को जीतकर कौशल में मिला लिया था और कौशल देश के प्रसिद्ध राजा प्रसेनजित थे। बात करें गांधार तो पाकिस्तान का पश्चिम, पश्चिमी अफगानिस्तान का पूर्वी क्षेत्र और कश्मीर का क्षेत्र भाग इसकी राजधानी तक्षशिला। इसी आधुनिक कंधार से जोड़ने की गलती कई बार लोग कर देते हैं, जो कि वास्तव में क्षेत्र से कुछ दक्षिण में स्थित है। आगे बात करें चेंदी वर्तमान बुंदेलखंड का भाग है, जिसकी राजधानी शक्तिमती थी। उस राज्य का उल्लेख महाभारत में भी है। शिशुपाल यहाँ का प्रसिद्ध राजा था। वज्जी या ब्रजी की बात करें तो यह आठ गणतांत्रिक कुलों का संघ है जो उत्तर भारत में गंगा के उत्तर में अवस्थित तथा जिसकी राजधानी वैशाली थी। इसमें आज के बिहार राज्य में दरभंगा, मधुबनी, सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर जिले सम्मिलित हैं। मत्स्य वंश की बात करें तो मत्स्य वंश उत्तर प्रदेश में प्रयाग, आधुनिक प्रयागराज के आसपास केंद्रित पुराणों के अनुसार राजा निच्छू ने यमुना नदी के तट पर अपने राजवंश की स्थापना तब की थी जब हस्तिनापुर राज्य का पतन हो गया था। इसकी राजधानी कौशाम्बी थी। बात करें पश्चिमी उत्तर प्रदेश पास केंद्रित था। पांचाल की दो शाखाएं थी, उत्तरी और दक्षिणी। उत्तरी पांचाल की राजधानी अहिच्छत्र थी और दक्षिणी पांचाल की काम्पिल्य थी। मध्य दुआब क्षेत्र बदायूं, फर्रुखाबाद, चूलानी। ब्रह्मदत्त पांचाल देश का एक महान शासक था। बात करें मगध की तो मगध दक्षिण बिहार दक्षिण बिहार पटना गया जिले में स्थित इसकी प्रारंभिक राजधानी राजगीर थी, जो चारों तरफ से पर्वतों से घिरी थी। इसका कारण कहीं गिरिब्रज के नाम से जानी जाती। मगध का संस्थापक बृहद्रथ था और बृहद्रथ के बाद जरासंध यहाँ का शासक। सातपथ ब्राह्मणों में इसे कीटक की कट की कट की कट की कट कहा गया था। मगध सभी महाजनपदों के सबसे महान शक्तिशाली और महाजनपद के रूप में जाना जाता था। इस पर बृहद्रथ, हर्यक नंद मौर्य आदि ने शासन किया। भविष्य में जाकर चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को हराकर वह मगध व संपूर्ण भारत पर भारतवर्ष का प्रतापी शासक बन गया था। मत्स्य व मत्स्य की बात करें, इसमें राजस्थान के अलवर अलवर, भरतपुर, जयपुर जिला क्षेत्र शामिल थे। इसकी राजधानी जो थी विराटनगर थी। यहाँ के लोग बहुत ईमानदार हुआ करते थे।
मल्ल की बात करें, यह भी एक गढ़ संघ था जो कि गोरखपुर के आसपास के मल्लों के दो शाखाएं थी। इनकी राजधानी कुशीनारा थी जो वर्तमान नगर कुशीनगर है, और दूसरी जो राजधानी थी पावा में या पौ थी जो वर्तमान फाजिल नगर है। बात करें सूरसेन की तो इसकी राजधानी मथुरा थी और कुरु महाजनपद दक्षिण में स्थित है। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार अवंती पुत्र यहाँ का राजा था। पुराणों में मथुरा के राजवंश को यदुवंश कहा जाता था। अपने ज्ञान, बुद्धि और वैभव के कारण यहाँ के नगर अत्यंत प्रसिद्ध थे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही क्लास, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, अगर आपने अभी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, कमेंट्स कर लें कि क्या आपको क्लास कैसी लगी, आपका फीडबैक मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।